ये कोहराम, ये अफ्रा तफ्री, मौके पर जान बचाने के लिए जद्दो जहद करती है स्डी आरेफ की टीमें, चल्टी सांसों में महफूद जिन्दगी की आस में रफ्तार भरती एंबुलेंस, अपनों की सलामती का इंतजार करती निगाहें, उपर वाले से आप लोग भी दूआ कीजिए, जो लोग भी उसमें अंदर हैं, सब महफूद निकलें। जिन्दगियां बचाने की गुहार पूरे शहर में गुंजने लगी, देखते ही देखते मौके पर शहर का प्रशासनी कठा हो गया। SDRF की टी में मौके पर पहुची और तुरंत राहत बचाओ का काम सुरू हुआ। की हम एकदम ग्राउंड जीरो पर मौझूद हैं और ग्राउंड जीरो से आपको एक्क्लिसिफ तस्वीरे दिखा रहे हैं। देखिए जिस जगे पे ये लोग तमाम लोग SDRF और NDRF के लोग खड़े हुए हैं ये पाचपा फ्लोर है ये पाचपा फ्लोर की छट है। देखिए तमाम लोग अभी ऐसे भी हैं जो अंदर मौझूद हैं जिन से फोन पर उनके परिवार वालों का संपर्क हो रहा है। परिवार वालों को परिवार कर निकाल लिया गया और उनको अस्पताल भेज दिया गया है इलाज के लिया और तमाम ऐसे लोग हैं जो लोग अभी भी इस मलवे के अंदर फसे हुए हैं और देखिए आक्सीजन दी जा रही है पाइप के जरीए अंदर आक्सीजन दी जा रही है ताकि जो लोग अंदर फसे हैं उनको आक्सीजन मिल सके और देखिए यहां पर तमाम जो पुलिस की भी NDRF की बात करें तो बड़ी तादात में जो SDRF और NDRF के टीम के लोग हैं वो यहां पर मौजूद हैं और Rescue Operation देखें लगतार जारी है हालकि अभी ये वजह नहीं पता चल पाई है कि किस कारण ये जो नेता हैं सफा के उनका भी परिवार यहां पर रहता था और इस हास्ते में उनका जो परिवार के लोग हैं वो भी घायल हुएं तमाम ऐसे लोग यहां पर मौजूद हैं जिनके परिवार वाले इस मलबे में अभी भी दवे हुए हैं तो इससे अंदाजा लगाया जा सकता है क कितनी बड़ी ये घटना है हाला कि अब घटना की जाज की जाएगी और जाज में जो जिम्मेदार लोग इसमें दोशी पाए जाएगे उनके खिलाफ कारवाही की जाएगी फिलहाल देखिए जो रेस्क्यू ऑपरेशन है वो जा रही है और खुद पूरे घटना का उत्तर प अपरेशन खतम किया जाए और जो तमाम लोग इसमें फसे हैं उनको बाहर निकाला जाए विडियो जन्निस राजविष के साथ मैं अबुत अलहा आज की खबर लखना हूँ मौकाय वारदात पर पूरा प्रशासन इकठा होकर मलवे में दवी करीब 30-40 जिंदग्यों को महफोज निकालने की भरशक कोशिस में लगा रहा कई घंटों तक राहत बचावकारे चलता रहा जमीदोज हिमारत के मलवे से देर रात एक एक करदबे लोगों को निकाला जाता रहा मौके पर प्रदेश के सियासी चेहरों की मवजूदगी देखने को मिली प्रदेश के डिप्टिसियम ब्रजेश पाठक सहित कई और सियासदान मौके पर पहुँचे के अंदर मलवे के अंदर दबे और फसे हुए हैं वहां पर सापा के जो प्रवक्ता है दर अबास साब उनके पिता जी भी फसे हुए हैं उनसे मेरी बात हुई हैं अभी वो जीवित हैं और उन्होंने कहा है कि मलबे के अंदर अभी सभी लोग लगबग जीवित हैं जल्दी से अगर उनको निकालने की कारवाई हो जाए तो सब लोग बस सकते हैं कितने लोग अंदर बताई जा रहे हैं लगबग 50-60 लोग जो अंदर बताई जा रहे हैं कुछ लोग अभी जीवित निकले हैं और प्रसासन से यह बात हमने करी है कि जल्दी जल्दी इन लोगों को मलबा अटा करके अगर निकाल लिए जाएगा तो जीवित बच जाएंगे कि यहाँ पर बेस्मेंट में खुदाई हो रही थी और बेस्मेंट की खुदाई होने के कारण से वो पिलर पूरा गिर गया और पिलर के गिरने से पूरी बिल्दिंग गिर गई यह लडिये की लापरवाही का परणाम है कि इतने लोग इसमें दब गए हैं और अभी देजन करना हैं उनको निकाला जाएगा तो सब लोग जीवित निकलाएंगे तो देखिए ये सपविदाइक रभीदास मौनुस्ता ते दिनों साफतोर से बताये कि तमाम लोग ऐसे भी अंदर हैं जो फसे हुए हैं उनसे बातचीत हो रही है और कई लोगों के शब निकाल दिये गए हैं तो देखिए कि ये बड़ा हास्सा है और अब देखिए अभी र धटका आया और इतनी बड़ी इमारत भरभरा कर जमीन पर आगिरी जहां पहली प्राथ मिक्ता थी वहां फसे लोगों को महफूज निकाल कर अस्पताल पहुचाना इसके बाद सवाल उस विल्डिंग पर उठने लगे पता चला की अलाया अपार्टमेंट की ये विल्डिं कब जाने के अक्सर आरोप लगते रहते हैं यजदान का दागदार इतिहास पुराना है राजधानी लखनव में इससे पहले भी विल्डर की बनाई इमारतों को तोड़ा और सील किया जा चुका है इस हादसे के लिए जितना जिम्मेदार विल्डर है उतना ही जिम्मेदार प्रशाशन को भी ठहराया जा सकता है क्योंकि प्रदेश सरकार ने बहुत पहले ही जरजर इमारतों को जमीदोज करने का आदेश दे दिया था इसके बावजूद भी लखनोव विकास प्राधिकरण की साठगाट के चलते ऐसी इमारते महफूज रही आरोप के मुताविक क ये विल्डिंग कमजोर ढाचे पर खड़ी की गई थी बताया ये भी जा रहा है कि पिछले कुछ दिनों से विल्डिंग के निचले हिस्से में खुदाई भी की जा रही थी हादसे में आधिकारिक तौर पर दो मौतों की पुष्टी की जा चुकी है बाकी घायलों का अलग-अलग अस्पतालों में इलाज चल रहा है वहीं हादसे को लेकर जिम्मेदारों के खिलाफ प्रदेश सरकार कठोर कारवाई की तयारी कर रही है मामले की जाज के लिए सरकार की तरफ से तीन सदस्य कमेटी गठित कर दी गई है साथ ही पूर्वमंत्री शाहिद मनजूर के बेटे नवाजिश को मेरट से गिरफतार कर लिया है वहीं पूर्वमंत्री के भतीजे की तलास जारी है राजधानी के भीतर हजारों टन के बोज दले से निकली चीख पुकार के लिए असल गुनहगार कौन है? मौत को लेकर मातम का खतावार कौन है? कौन है जिसने जमी दोज हुई इमारत की बुनियाद में जिम्मेदारियों की इट रखने में लापरवाही की? इसकी पुखता जाच होनी चाहिए और गुनहगारों को उनके गुनाह की सजा मिलनी चाहिए विरो रिपोर्ट प्रपंच टीवी